जय हिंद, welcome to today exam classes. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम राजस्थान के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर याद करने वाले हैं जो आपके REET, VDO mains, RPSC second grade, forest guard, police constable और लैब असिस्टेंट जैसे एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। अगर दोस्तों आप भी इनमें से किसी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी राजस्थान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें, क्योंकि दोस्तों ये सभी क्वेश्चन है जो बार बार कॉम्पिटिशन एग्जाम में रिपीट होने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं, इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो में दो सवाल अभ्यास के तौर पर आपसे भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है, इसलिए इन सभी क्वेश्चनों को आप पहले जरूर याद करें। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, राजस्थानी लेखक विजयदान देथा की कृति जिस पर पहेली नामक फिल्म का निर्माण हुआ था। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी राजस्थानी लेखक विजयदान देथा की कृति दुविधा है जिस पर पहेली नामक एक फिल्म का निर्माण हुआ था। जिस फिल्म का निर्माण है वो अमोल पालेकर ने किया था। किस कृति पर? दुविधा कृति पर। और ये दुविधा किसकी कृति है? राजस्थानी लेखक विजयदान देथा की। अगला दूसरा क्वेश्चन है, अकबर की सेना में निम्न में से कौन सा राजपूत राजा सेनापति था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी अकबर की सेना में राजपूत राजा मान सिंह है जो आमेर के राजा थे, वो अकबर की सेना में सेनापति थे। कौन? आमेर के राजा मान सिंह। नेक्स्ट अगला तीसरा क्वेश्चन है, किस प्रसिद्ध मेले को मेरवाड़ा का कुंभ मेला कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी अजमेर में पुष्कर मेले को मेरवाड़ा का कुंभ मेला या रंगीन मेला भी कहा जाता है, जो प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा या नवंबर महीने में लगता है। कब लगता है पुष्कर मेला? प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा को नवंबर महीने में, जिसे मेरवाड़ा का कुंभ मेला या रंगीन मेला भी कहा जाता है। नेक्स्ट अगला चौथा क्वेश्चन है, राजस्थान की किस झील को सबसे पवित्र तथा सर्वाधिक प्रदूषित झील कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी पुष्कर झील है, जिसे राजस्थान की सबसे पवित्र और सबसे प्रदूषित झील भी कहा जाता है। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, इंग्लिश चैनल को तैरकर पार करने वाली राजस्थान की प्रथम महिला कौन है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी भक्ति शर्मा है, जो उदयपुर की रहने वाली, जो इंग्लिश चैनल को तैरकर पार करने वाली राजस्थान की प्रथम महिला हैं। कौन है? भक्ति शर्मा, जो कहाँ से रहने वाली हैं? उदयपुर जिले की रहने वाली हैं।
अगला नेक्स्ट छठा क्वेश्चन है, बम नृत्य राजस्थान के किन जिलों का प्रसिद्ध नृत्य है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी बम नृत्य है जो भरतपुर और अलवर जिले में किए जाने वाला एक प्रसिद्ध नृत्य है। और बम नृत्य करते समय नगाड़े वाद का प्रयोग किया जाता है। किस वाद का? नगाड़े वाद का प्रयोग किया जाता है। किस नृत्य को करते समय? बम नृत्य को करते समय, जो भरतपुर और अलवर जिले में फाल्गुन माह में फसल काटने के बाद पुरुषों के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट अगला सातवां क्वेश्चन है, अकबर ने जब पंद्रह सौ सड़सठ में चित्तौड़ पर आक्रमण किया था उस समय मेवाड़ का महाराणा कौन था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी अकबर ने जब पंद्रह सौ सड़सठ में चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण किया था उस समय मेवाड़ का महाराणा है वो महाराणा उदय सिंह था। और उदय सिंह ने अब का बार है वो मेवाड़ का जो अपने मुख्य सेनापति जयमल और फतेह को देकर वो गोगुंदा चले गए थे। कहाँ पर चले गए थे? गोगुंदा चले गए थे। और ये कार्यभार किसको संभाला था? अपने सेनापति जयमल और फतेह को। नेक्स्ट अगला आठवां क्वेश्चन है, अग्नि नृत्य का उद्गम किस जिले में हुआ था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी अग्नि नृत्य का उद्गम है जो बीकानेर के कतरियासर गांव में हुआ था। और यह नृत्य जसनाथी संप्रदाय से संबंधित पुरुष प्रधान द्वारा अग्नि के कोयलों पर किया जाता है। कहाँ पर? बीकानेर कतरियासर से इसका उद्गम हुआ था। और किस नृत्य से? अग्नि नृत्य का। नेक्स्ट अगला नौवां क्वेश्चन है, मोतीलाल तेजावत का संबंध निम्न में से किस आंदोलन से था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी मोतीलाल तेजावत का जो संबंध है वो एक ही आंदोलन से था। और आपको बता दें कि मोतीलाल तेजावत को आदिवासियों का मसीहा और भील जाति के लोग हैं जो मोतीलाल तेजा जी तेजावत को बाबजी के नाम से पुकारते थे। नेक्स्ट अगला दसवां क्वेश्चन है, राज्य स्तर पर मंत्री परिषद के मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राज्य स्तर पर जो मंत्री परिषद के मंत्री होते हैं उनकी नियुक्ति मुख्यमंत्री के परामर्श से राज्यपाल के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट अगला ग्यारहवां क्वेश्चन है, देव सोमनाथ का मंदिर किस नदी के किनारे बना है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी देव सोमनाथ का मंदिर है वो सोम नदी डूंगरपुर जिले में बना हुआ है। किसका नदी के किनारे? सोम नदी के। और जिले का पूछे तो किस जिले में? डूंगरपुर जिले में देव सोमनाथ का मंदिर बना हुआ है। अगला नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन है, बूंदी में रंग महल का निर्माण किसने करवाया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी सत्तर साल हैं जिन्होंने बूंदी में रंग महल का निर्माण करवाया था।
नेक्स्ट अगला तेरहवा क्वेश्चन है, जयपुर के बनारस के नाम से प्रसिद्ध प्राचीन पवित्र कुंड जहां गलवा ऋषि का आश्रम है। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी जयपुर के गलता में बनारस के नाम से प्रसिद्ध प्राचीन पवित्र कुंड जहां गलवा ऋषि का आश्रम है वो कहाँ पर है? गलता जयपुर में। नेक्स्ट अगला चौदहवा क्वेश्चन है, मेवाड़ में प्रजामंडल आंदोलन का संस्थापक कौन था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी मेवाड़ में प्रजामंडल का संस्थापक है वो माणिक्यलाल वर्मा था। और मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना है जो माणिक्यलाल वर्मा द्वारा 1938 में की गई थी। कब की गई थी मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना? 1938 में, और किसके द्वारा? माणिक्यलाल वर्मा द्वारा। नेक्स्ट अगला पंद्रहवा क्वेश्चन है, राजस्थान के विख्यात इतिहासकार जो एक समाज सुधारक भी थे वे कौन हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी हरबिलास शारदा हैं जो राजस्थान के एक विद्या विख्यात इतिहासकार भी थे और साथ साथ में एक समाज सुधारक भी थे। कौन? हरबिलास शारदा। अगला नेक्स्ट सोलह क्वेश्चन है, राजस्थान की मरु भाषा का उल्लेख किस प्राचीन ग्रंथ में मिलता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। तो ऑप्शन है रामविलास में, पृथ्वीराज रासो में, या कुवल या माला में, या इनमें से कोई नहीं। और आपको बता दें कि ये ग्रंथ हैं वो उद्बोधन सूरी द्वारा लिखित ग्रंथ हैं जिसमें मरु भाषा का उल्लेख मिलता है। और ग्रंथ को कौन सा है उद्बोधन सूरी के द्वारा लिखे हैं जिसमें मिलता है वो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। अगला नेक्स्ट सत्रहवां क्वेश्चन है, मुख्य सचिव की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी मुख्य सचिव की जो नियुक्ति है वो राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट अगला अठारह क्वेश्चन है, निम्न में से किस दुर्ग को गलियों का दुर्ग और पश्चिमी सीमा का प्रहरी कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी जैसलमेर का दुर्ग है जिसे गलियों का दुर्ग तथा पश्चिमी सीमा का प्रहरी भी कहा जाता है। किस दुर्ग को? जैसलमेर के दुर्ग को। नेक्स्ट अगला उन्नीसवां क्वेश्चन है, राजपूतों के द्वारा जिन दासियों को उपपत्नी के रूप में स्वीकार नहीं किया जाता था उन्हें कहा जाता है। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी राजपूतों में जो जिन दासियों को उपपत्नी के रूप में स्वीकार नहीं किया जाता था उन्हें दावड़ी कहा जाता था। अगला नेक्स्ट बीसवां क्वेश्चन है, महावीर जी का मेला किस तिथि को लगता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी महावीर जी का मेला है वो चैत्र शुक्ल त्रयोदशी को करौली जिले में लगता है। कहाँ पर लगता है महावीर जी का मेला? करौली जिले में। और कब लगता है? वो लगता है चैत्र शुक्ल त्रयोदशी को।
नेक्स्ट अगला इक्कीसवां क्वेश्चन है, खेतड़ी महल का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी खेतड़ी नरेश महाराज भूपाल सिंह द्वारा खेतड़ी महल का निर्माण करवाया गया था। और इस महल को राजस्थान का दूसरा हवा महल और शेखावटी का भी हवा महल कहा जाता है। किस महल को? खेतड़ी महल को, जिसका निर्माण महाराजा भूपाल सिंह द्वारा करवाया गया था। अगला नेक्स्ट तेईसवां क्वेश्चन है, ब्लू पॉटरी को राजस्थान में किस शासक द्वारा लाया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी ब्लू पॉटरी चित्रकला को राजस्थान में महाराजा राम सिंह के द्वारा लाया गया था। और ब्लू पॉटरी हैं जो राजस्थान के जयपुर की प्रसिद्ध एक चित्रकारी हैं। अगला नेक्स्ट चौबीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में कौन सा स्थान नर्मदा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी राजस्थान में टोंक जिला है जो नर्मदा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट पच्चीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान डायरी नामक ऑनलाइन श्रृंखला किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राजस्थान डायरी नामक ऑनलाइन श्रृंखला है वो पर्यटन क्षेत्र से संबंधित एक श्रृंखला है। नेक्स्ट अगला छब्बीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान वन्य जीव प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी चूरू जिले में राजस्थान वन्य जीव प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान को स्थापित किया गया है। कहाँ पर? चूरू जिले में। अगला नेक्स्ट सत्ताईसवां क्वेश्चन है, जयपुर की ब्लू पॉटरी को किसने अंतर्राष्ट्रीय पहचान दी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी जयपुर की ब्लू पॉटरी को कृपाल सिंह शेखावत हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय पहचान दी थी। और ब्लू पॉटरी के अंतर्राष्ट्रीय पहचान के लिए कृपाल सिंह शेखावत को साल उन्नीस सौ चौहत्तर में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। अगला नेक्स्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के रीति रिवाजों में आणो क्या है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी विवाह के पश्चात दुल्हन के दूसरी बार ससुराल भेजना ही राजस्थान के रीति रिवाजों में ओणो कहलाता है। क्या क्या ओणो क्या है? एक रीति रिवाज है जो विवाह के पश्चात दुल्हन को दूसरी बार ससुराल भेजना ही ओणो कहलाता है। अगला नेक्स्ट उनतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा जिला सौ फीसदी टीकाकरण का जिला बना है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है सी यानी राजस्थान का प्रतापगढ़ जिला है जो सौ फीसदी वाला पहला जिला बना है। कौन सा जिला सौ फीसदी टीकाकरण वाला जिला बना है? प्रतापगढ़ जिला।
अगला नेक्स्ट तीसवां क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयपुर प्रजामंडल के जो अध्यक्ष हैं वो हीरालाल शास्त्री थे, जबकि कपूरचंद पाटनी और जमनालाल बजाज के सहयोग से साल 1931 में जयपुर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट अगला इकतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष 2022 में कौन हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी हरिप्रसाद शर्मा हैं जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट अगला बत्तीसवां क्वेश्चन है, संत पीपा की समाधि स्थल कहाँ है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी संत पीपा की समाधि स्थल है जो गागरोनगढ़ झालावाड़ जिले में स्थित हैं, जबकि संत पीपा की जो गुफा है वो टोंक जिले के के टोडा ग्राम में स्थित हैं। अगला नेक्स्ट तैतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन से संत कर्तरियासर से संबंधित हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी राजस्थान के संत सिद्ध जसनाथ जी हैं जिनका संबंध कर्तरियासर बीकानेर से हैं। अगला नेक्स्ट चौंतीसवां क्वेश्चन है, रूपायन संस्थान बोरुंदा कहाँ पर स्थित हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी रूपायन बोरुंदा संस्थान है जो राजस्थान के जोधपुर जिले में स्थित हैं और इसकी स्थापना 1960 में कोमल कोठारी के द्वारा की गई थी। अगला नेक्स्ट पैंतीसवां क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम राजस्थान में कब लागू हुआ था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है जो राजस्थान में 1973 में लागू हुआ था, जबकि इसे पूरे भारत भारत में है वो उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया था, लेकिन राजस्थान में ये एक सितंबर 1973 में लागू हुआ था। नेक्स्ट अगला छत्तीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, यानी राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी की स्थापना जयपुर में उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। इसी प्रकार नेक्स्ट अड़तीसवां क्वेश्चन है, भारतीय लोक कला मंडल कहाँ पर स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी भारतीय लोक कला मंडल है जो राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित हैं और भारतीय लोक कला मंडल की स्थापना है वो साल उन्नीस सौ बावन में की गई थी। नेक्स्ट अगला उनचालीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में मृत्यु भोज अधिनियम कब लागू हुआ था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी राजस्थान में मृत्यु भोज अधिनियम है जो साल 1960 में लागू हुआ था।
नेक्स्ट अगला चालीसवां क्वेश्चन है, हस्तशिल्प न्यार्थ संवर्धन परिषद की स्थापना कब की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी उन्नीस सौ छियासी और सत्तासी में हस्तशिल्प न्यार्थ संवर्धन परिषद की स्थापना की गई थी। अगला नेक्स्ट इकतालीसवां क्वेश्चन है, बाडोली की नटराज शिव मूर्ति किस शैली में बनी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी बाडोली की नटराज शिव मूर्ति है जो प्रतिहार शैली में बनी हुई है और साल उन्नीस सौ अंठानवे में ये चोरी होकर इंग्लैंड पहुंच गई थी, जिसे हाल ही में वापस भारत लाया गया है। किस मूर्ति को? नटराज शिव मूर्ति को, जो प्रतिहार शैली में बनी हुई है। नेक्स्ट अगला बयालीसवां क्वेश्चन है, कृषि मंड उपज मंडी अधिनियम कब आया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी कृषि उपज मंडी अधिनियम है जो साल उन्नीस सौ इकसठ में आया था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान को कितने संभागों में बांटा गया था? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए, यानी राजस्थान के तैंतीस जिलों को कितने संभागों में बांटा गया है? ऑप्शन है पाँच, छः, सात या आठ संभागों में। इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। इसी प्रकार नेक्स्ट अगला अंतिम क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विवेकानंद कहाँ स्थापित किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब कौन सा है वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताइए। तो दोस्तों इस सवाल का सही है वो है राष्ट्रीय विवेकानंद विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है। तो दोस्तों ये थे 45 राजस्थान के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो आपकी रीट भर्ती परीक्षा के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं। उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।